जंगल राज का इससे बड़ा उदाहरण क्या हो सकता है कि जो कानून मंत्री, चलिए उनको पूर्व कानून मंत्री कह लेते हैं, कार्तिकेय सिंह थे, वो बेऊर जेल में उस राजू सिंह पर दबाव बना रहे हैं केस के कॉम्प्रोमाइज के लिए, जिसको लेकर उनको इस्तीफा देना पड़ गया। जंगल राज का इससे बड़ा उदाहरण क्या हो सकता है कि 20 अगस्त को पूर्व कानून मंत्री कार्तिकेय सिंह ने चार गाड़ी से गुंडे भेजे थे बेऊर जेल में, जो राजू सिंह के पास जाकर कहते हैं कि तुम अपहरण वाले केस में जल्दी से कॉम्प्रोमाइज कर लो वरना तुमको दिक्कत हो जाएगा। और आप लोग चौंकिएगा मत, क्योंकि ये सब हम अपने मन का कहानी नहीं बता रहे हैं, ये सब बयान है राजू सिंह की पत्नी दिव्या सिंह का, जिनके पति राजू सिंह पिछले एक साल से बेऊर जेल में बंद हैं। और दिव्या सिंह ने बयान दिया है कि एक साल से वो उनके पति बेऊर जेल में बंद है और उन पर कोई भी क्रिमिनल केस साबित नहीं हुआ है, जानबूझकर उनको फंसाने की साजिश हो रही है। और उसके बाद दिव्या सिंह कहती हैं कि लोग आए थे और वो कह रहे थे कि तुमको भी यहीं रहना है, हमको भी यहीं रहना है, इसीलिए कानून मंत्री, पूर्व कानून मंत्री कार्तिकेय सिंह के साथ कॉम्प्रोमाइज कर लीजिए। इसके अलावा एक खबर तो आपने सुन ही ली होगी कि देखिए वारंट जो था गिरफ्तारी का वो खारिज कर दिया गया था, लेकिन अब तक पटना पुलिस के हाथ कार्तिकेय जी नहीं लगे हैं। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि कानून का राज है ही नहीं, ये वाकई में जंगल राज है। और जंगल राज ऐसा है कि कार्तिकेय सिंह जो पूर्व कानून मंत्री थे वो बेऊर जेल में सेटलमेंट के लिए अपने आदमी को भेज देते हैं और उसके बाद भी कुछ नहीं होता है। बिल्कुल सही कहा था भाजपा ने, भाजपा के सुशील मोदी ने कहा था कि देखिए अब लगातार सेटलमेंट करने का प्रयास किया जाएगा और पूर्व कानून मंत्री कार्तिकेय सिंह प्रयास करेंगे कि जिस राजू सिंह के अपहरण का इल्जाम उन पर है वो उस राजू सिंह से कॉम्प्रोमाइज करवा लेंगे और इस केस को रफा दफा कर दिया जाएगा। और ये बात सच साबित हो गई। 20 अगस्त को जब पूर्व कानून मंत्री साहब पूर्व कानून मंत्री नहीं हुए थे, तब उन्होंने भेजा अपने आदमियों को बेऊर जेल में और उनको इस बात का निर्देश दिया गया था कि आप जाकर उस राजू सिंह से सेटलमेंट करिए और उनको कहिए कि आप अपना केस वापस ले लीजिए और हमारा नाम इस केस से हटवा दीजिए। कार्तिकेय सिंह इस बात में सफल नहीं हुए और अब उनकी पत्नी, राजू सिंह की पत्नी दिव्या सिंह ने कोर्ट को भी एक चिट्ठी लिखकर दिया है कि कैसे उनके पति पर प्रेशर बनाया जा रहा है इस केस को वापस लेने के लिए। दिव्या सिंह ने यह भी बताया है कि कैसे कार्तिक सिंह ने अपने आदमियों को बेऊर जेल में भेजा और बेऊर जेल में जाकर इस बात का प्रेशर क्रिएट किया गया कि राजू सिंह उस केस को वापस ले ले और कार्तिकेय सिंह इस अपहरण वाले केस से बच जाएं। बहरहाल पटना पुलिस की दाद देनी होगी, अब तक कार्तिकेय सिंह को गिरफ्तार नहीं किया गया है। खबरें ये चल रही हैं कि पुलिस जो है वो गैर जमानती वारंट का इंतजार कर रही है, ताकि कार्तिकेय सिंह को खोजबीन करके निकाला जाए, लेकिन कार्तिकेय सिंह ऐसे हैं जो गायब हो चुके हैं। पटना पुलिस वाले बहुत प्रयास कर रहे हैं लेकिन उनको कार्तिकेय सिंह मिल नहीं रहे हैं। लेकिन बड़ी खबर यह है कि पूर्व कानून मंत्री कार्तिकेय सिंह ने यह प्रयास किया था कि जिस राजू सिंह के अपहरण के मामले के चलते उनको इस्तीफा देना पड़ गया, उनसे सेटलमेंट हो जाए। उनकी पत्नी को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि आप इस केस को वापस ले लीजिए क्योंकि आपको तो यही रहना है और हम लोगों को भी यही रहना है। उनकी पत्नी, पत्नी कहती हैं कि व्हाट्सएप पर कॉल आ रहा है, लोग फोन कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आप अपना केस वापस लीजिए वरना दिक्कत हो जाएगी, हम लोग डरे हुए हैं। ये कानून का राज नहीं है, ये सरासर जंगल राज है। तेजस्वी यादव के राज में इसी जंगल राज की उम्मीद भाजपा ने की थी और शायद भाजपा कहीं ना कहीं सही भी थी कि आज जो पूर्व कानून मंत्री साहब हैं उन पर एकदम प्रूफ के साथ ये आरोप लगाया गया है कि 20 अगस्त को बेऊर जेल में उन्होंने अपने आदमी को भेजा था राजू सिंह के पास ताकि वो इस केस में कॉम्प्रोमाइज कर ले, लेकिन राजू सिंह ने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। बहरहाल अब क्या होता है ये तो भविष्य के गर्भ में है। कार्तिक सिंह अरेस्ट होंगे कि नहीं ये भी हम नहीं जानते, लेकिन तेजस्वी यादव के राज में ये हो रहा है तो कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव के मंशा पर, उनके नियत पर सवाल उठ रहे हैं। बहरहाल कोई अपडेट आएगा तो आपको हम इतला करेंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।